kangana ranaut ने साधा ममता बनर्जी सहित javed akhtar और शबाना आजमी पर निशाना, कहा देशद्रोहियों को नंगा करूंगी। raj kundra की मीडिया कवरेज के खिलाफ हाई कोर्ट पहुंची शिल्पा शेट्टी, मीडिया पर लगाया इमेज खराब करने का इल्जाम। हाई कोर्ट ने कहा पुलिस सूत्रों के आधार पर की गई रिपोर्टिंग अपमानजनक कैसे? लगातार कोशिशों के बाद भी raj kundra को नहीं मिली बेल। अब इस पर सुनवाई दो अगस्त को होगी। देखिए इस हफ्ते की दस कंट्रोवर्शियल खबरें। शर्लिन चोपड़ा ने कथित तौर पर पुलिस को दिए अपने बयान में raj kundra पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। शर्लिन चोपड़ा का दावा है कि raj kundra दो साल पहले दो हज़ार उन्नीस में एक दिन अचानक उनके घर पहुंचे थे और उनके साथ सेक्सुअल मिसकंडक्ट किया, जिससे वो बहुत डर गई थी। ई टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक raj kundra के खिलाफ शर्लिन ने अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में इसे लेकर एफ I R भी दर्ज करवाई थी। अपनी शिकायत में शर्लिन चोपड़ा ने सत्ताईस मार्च दो हज़ार उन्नीस की घटना का जिक्र किया है। इतना ही नहीं, शर्लिन ने राज और शिल्पा के रिश्ते के बारे में भी बताया कि राज ने उससे कहा था कि शिल्पा के साथ उनके रिश्ते काफ़ी कॉम्प्लेक्स हैं और वो घर पर स्ट्रेस में रहते हैं। raj kundra को कोर्ट से लगा बड़ा झटका। रिपोर्ट्स के मुताबिक अट्ठाईस जुलाई को राज की जमानत याचिका खारिज कर दी गई। रिपोर्ट्स की माने तो कोर्ट ने मुंबई पुलिस से जवाब दाखिल करने के लिए कहा था, जिसके बाद उनतीस जुलाई को बॉम्बे हाई कोर्ट में इस मामले पर सुनवाई होगी। वहीं raj kundra की एंटिसिपेटरी बेल की याचिका पर सेशंस कोर्ट ने सुनवाई को दो अगस्त तक के लिए टाल दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अदालत ने कहा कि समय की कमी के चलते इस मामले पर अब दो अगस्त को सुनवाई होगी। क्राइम ब्रांच की तरफ से शिल्पा शेट्टी को क्लीन चिट नहीं मिली है। दरअसल फॉरेंसिक एक्सपर्ट राज की कंपनी के बैंक अकाउंट की जांच पड़ताल कर रहे हैं। raj kundra के साथ उनकी वियान इंडस्ट्रीज के अकाउंट की भी जांच हो रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जिस अकाउंट में अश्लील वीडियोस के बिजनेस से पैसे आ रहे थे, उसका शिल्पा शेट्टी भी इस्तेमाल कर रही थी, जिसकी वजह से उन्हें भी क्लीन चिट नहीं दी गई है। रिपोर्टेडली क्राइम ब्रांच अधिकारियों ने कहा कि इस केस में एक्ट्रेस शर्लिन चोपड़ा को भी गवाह के तौर पर बयान दर्ज करने के लिए बुलाया गया। raj kundra की गिरफ्तारी के बाद मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने उनके घर पर छापेमारी की थी। इस दौरान पुलिस ने शिल्पा से करीब छह घंटे तक पूछताछ की थी। अब न्यूज़ एजेंसी ए एन आई की माने तो उनके सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जब क्राइम ब्रांच की टीम raj kundra को लेकर उनके घर पहुंची तो शिल्पा अपने पति पर भड़क गई। उन्होंने चिल्लाते हुए कहा था, तुम्हारे बिजनेस से मेरे परिवार की काफ़ी बदनामी हो रही है, इसी वजह से कई असाइनमेंट और बिजनेस डील मेरे हाथ से निकल गए हैं।
शिल्पा शेट्टी ने बॉम्बे हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। दरअसल raj kundra के जेल में जाने के बाद से लगातार मीडिया में शिल्पा को लेकर अलग अलग तरह की खबरें चल रही है, जिनके खिलाफ अब शिल्पा ने एक्शन लिया है। शिल्पा ने मांग की है कि ऐसे मीडिया हाउसेस उनके खिलाफ लिखी गई सभी अपमानजनक खबरों को हटाए। शिल्पा ने उनतीस मीडिया कर्मियों और मीडिया हाउस के खिलाफ पोर्नोग्राफी मामले में झूठी रिपोर्टिंग करने और उनकी इमेज खराब करने के लिए बॉम्बे हाईकोर्ट में मानहानि का मुकदमा दायर किया। बॉम्बे हाईकोर्ट ने शिल्पा शेट्टी द्वारा दायर मानहानि के मुकदमे पर मीडिया या सोशल मीडिया को चुप कराने से इनकार कर दिया है। जस्टिस गौतम पटेल ने शिल्पा शेट्टी की याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि शिल्पा शेट्टी अपनी याचिका में मीडिया को रिपोर्टिंग पर रोक लगाने की मांग कर रही हैं। इसका प्रेस की स्वतंत्रता पर गलत प्रभाव पड़ेगा। उन्होंने कहा कि पुलिस ने जो कहा है उसके आधार पर किसी चीज़ की रिपोर्ट करना डिफेमेटरी नहीं है। शिल्पा शेट्टी की ओर से पेश हुए एडवोकेट बीरेन सारफ ने आपत्ति जताई कि जो एक पति और पत्नी के बीच हुआ इसकी सूचना बाहर नहीं दी जानी चाहिए थी। कोर्ट ने रिपोर्टेडली कहा कि शिल्पा शेट्टी एक पब्लिक फिगर हैं और इस तरह की रिपोर्टिंग डिफेमेटरी नहीं है। kangana ranaut की बढ़ी मुश्किलें, राइटर आशीष कौल ने उन पर कॉपीराइट उल्लंघन का आरोप लगाया है। आशीष ने कुछ दिनों पहले ही कोर्ट में झूठ कहने के आरोप में कंगना के खिलाफ बॉम्बे हाईकोर्ट में अवमानना याचिका फाइल की थी। अब रिपोर्ट्स के मुताबिक आशीष कौल के वकील अदनान शेख और योगिता जोशी ने कहा, हमने एक लेटर javed akhtar जी को भेजा और उनके जवाब में हमें पता चला कि पासपोर्ट एप्लीकेशन के लिए जो फैक्ट्स बताए गए वो सही नहीं है और ये बहुत बड़ा अपराध है। हम ये बात हाईकोर्ट में पेश करेंगे और अगर अपराध साबित हो जाता है तो इसका परिणाम ज़रूर निकलेगा। kangana ranaut ने एक बार फिर बॉलीवुड माफिया और खान्स पर अपना निशाना साधा है। दरअसल रिसेंटली javed akhtar और Shabana Azmi West Bengal chief minister Mamata Banerjee से मिले। कंगना ने एक लंबा पोस्ट लिखकर इस मीटिंग को स्ट्रैटेजी बताया, तो वही कंगना ने यह भी कहा कि वो सभी देशद्रोहियों को नंगा करेंगी। करण जौहर के बिग बॉस ओटीटी होस्ट करने से भड़के सोशल मीडिया यूजर्स, शो को बॉयकॉट करने की उठी मांग। मुंबई में shraddha kapoor को तीस जुलाई की शाम पैपराजी ने स्पॉट किया। वो फोन पर किसी के साथ चैट करने में बिजी थी। इस दौरान पैपराजी ने उनके तस्वीरों को क्लिक किया और उनकी पर्सनल चैट को सोशल मीडिया पर लीक कर दिया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर shraddha kapoor के फैंस काफ़ी नाराज हुए।